Hello friends, welcome to my channel tradewithpride. अगले हफ्ते की एनालिसिस करते हैं इस वीडियो में और जानने की कोशिश करते हैं कि अगले हफ्ते क्या हो सकता है मार्केट में। और जैसे आप सबको पता है कि अगले हफ्ते बजट है तो मार्केट में काफ़ी फ्लक्चुएशंस हो सकता है, तो अभी हम लोग डिस्कस करते हैं। और bank NIFTY में जो कमिंग वीक का आपका जो सपोर्ट एरिया है वो 44,350, 44,550 में है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और एक रेजिस्टेंस है हल्का फुल्का सा 45,300 से 45,500 के आसपास। और उसके बाद आपका जो रेजिस्टेंस एरिया आता है वो काफ़ी दूर है और 46,250 से लेके 46,600 तक का है। तो मुझे जो लगता है कि अगले हफ्ते bank NIFTY आपका अप मूव भी दे सकता है और मैं पर्सनली बहुत ज़्यादा बायस हूँ अपसाइड में। और अगर इंट्राडे के लिए आपको देता हूँ मैं, इंट्राडे सपोर्ट एरिया है 44,550 के आसपास। अगर ये ब्रेक करेगा तो आपको डेढ़ सौ दो सौ पॉइंट का एक मूव मिल सकता है। और रेजिस्टेंस है अराउंड 45,120 के आसपास, तो अगर ये ब्रेक करे तो आपका 45,350 से लेकर 45,400 तक का मूव मिल सकता है। तो अभी हम लोग बात करते हैं NIFTY का। तो NIFTY कमिंग वीक का जैसा लग रहा है मुझे वो भी यहाँ पर काफ़ी स्ट्रांग दिख रहा है, सपोर्ट अच्छा खासा सपोर्ट बना है NIFTY स्पेशली। और NIFTY का जो सपोर्ट एरिया है 21,180 से लेकर 21,260 तक, और एक रेजिस्टेंस हल्का फुल्का 21,440 से लेकर 21,490 तक, और एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है जो आपका 21,660 से लेके 21,760 तक है। तो <clears throat> NIFTY भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। और इंटरडे के बारे में बात करता हूँ NIFTY का, तो सपोर्ट एरिया है 21,280 का एरिया, अगर ये ब्रेक करता है तो 21,150 और 2150 तक का NIFTY आ सकता है। और अगर रेजिस्टेंस है वो 21,400, अगर ये ब्रेक किया तो 21,500 तक भी जा सकता है, ठीक है। और मंडे है आपका मिड कैप का एक्सपायरी, तो वो भी एक बार बात कर लेते हैं। सपोर्ट है 10,340 मिड कैप NIFTY का, और अगर ब्रेक करेगा तो 10,290 और 10,250 तक आ सकता है। और रेजिस्टेंस है 10,480, अगर ये ब्रेक करता है तो 10,540 और 10,600 तक जा सकता है। तो अभी हम लोग डिस्कस करें थोड़ा सा, अगर मार्केट किस कंडीशन में आपको बेरिश होना है। अगर मार्केट मंडे के दिन ह्यूज गैप डाउन देता है, इन द सेंस कि आपका NIFTY पकड़ लो 21,280 के नीचे, bank NIFTY पकड़ लो 44,600 के नीचे, और मिड कैप NIFTY पकड़ लो आपका twenty, sorry, ten thousand, sorry, two eighty के नीचे, 10,280 के नीचे अगर मिड कैप ओपनिंग करता है गैप डाउन बहुत बड़ा, तभी मार्केट में आप लोग थोड़ा सा बेयरिश बायसनेस रख सकते हो। और इसके अलावा फ्लैट ओपनिंग, हल्का फुल्का गैप डाउन, हल्का फुल्का गैप अप में बुलिश ही हूँ। और अगर हाँ बहुत बड़ा गैप अप होता है, मान लो कि आपका तीन सौ चार सौ पॉइंट इन bank nifty ऐसा टाइप का गैप अप होता है, तब एक एक इमीडिएट एक पहले एक फॉल आ सकता है, देन नीचे मार्केट एक रेंज बनाए, इसके बाद थोड़ा सा कुछ पैटर्न बनाए, फाइव मिनट्स में हो या फिफ्टीन मिनट्स में हो, पैटर्न बनाने के बाद अगर तब उस रेंज को मार्केट तोड़ के ऊपर जा रहा है तब आपको बुलिश बनना है फिर से। और uh, मेरे ख्याल से next week bank Nifty almost two ढाई दो से ढाई परसेंट तक का मूव देना चाहिए अप मूव, और nifty भी सेम दो से ढाई परसेंट का अप मूव देना चाहिए, क्योंकि बजट का पहले का एक रैली जो बनता है वो बनेगा और मार्केट में काफ़ी सारे शॉर्ट्स भी हैं तो वो शॉर्ट्स भी कवर होने को हो सकता है, क्योंकि इस लास्ट में भी मार्केट में जो लास्ट एक्सपायरी था उसमें भी एफआई काफ़ी शॉर्ट्स पोजीशन लेके गए, तो उन लोग का भी शॉर्ट्स कवर करने होंगे। तो जब वो लोग शॉर्ट्स कवर करेंगे तब आपका मार्केट एक अच्छा खासा शॉर्ट कवरिंग मूव दे सकता है। तो वो और बजट के पहले वो लोग भी शॉर्ट्स कवर करना पसंद करेंगे, क्योंकि बजट में पता नहीं क्या आ जाता है कि सडन मूव आ सकता है। तो बजट के पहले पहले तक एटलीस्ट मैं थर्सडे तक मैं काफ़ी बुलिश हूँ। इसके बाद बजट में क्या होता है उसके ऊपर डिपेंड करता है, तो बजट में क्या होता है तो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। और इसके पहले जो इस वीक में मंडे से लेके थर्सडे तक मैं काफ़ी बुलिश हूँ, मतलब काफ़ी मतलब इतना ज़्यादा भी बुलिश नहीं, बट हाँ मेरा बायसनेस बुलिश ही है। तो ठीक है, आपको सब कुछ मैं स्क्रीन में दिखाई दिया होगा। और ठीक है, तो अभी हम लोग नेक्स्ट वीडियो के लिए जब मिलेंगे तब हम लोग बात करेंगे कुछ और बारे में, जैसे कि बजट में क्या होता है उसमें बात करेंगे, बजट में क्या हो सकता है और इस बजट को हम लोग को किस तरह से अप्रोच करना चाहिए। ठीक है, तो तब तक के लिए बाय, और आप लोग ख्याल रखना अपना। ठीक है, और इस वीडियो को अच्छा लगे तो शेयर करो, लाइक करो और प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा के चले जाओ। ठीक है, चलो ख्याल रखना।